इस मूवी में हम लोग देखेंगे दो ऐसे भाइयों की स्टोरी जो कि मियाँ खलीफा का धक्का पेल कार्यक्रम रिकॉर्ड करना चाहते हैं अपने कैमरे के अंदर। तो गाइस, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन दबा देना अगर आप लोग नए आए हो, और वीडियो को एंड तक देखना मत भूलना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। मूवी की स्टार्टिंग में हम लोग जॉन और जो नाम के दो बेशरम भाइयों को देखते हैं। हम यहाँ पर देखते हैं कि इन लोगों को एक काम मिला होता है एक फ्यूनरल में वीडियो रिकॉर्डिंग का। तो ये लोग वहाँ पर जाते हैं, वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, और साथ ही साथ ये लोग उन लोगों से मार भी खा लेते हैं क्योंकि ये लोग बदतमीज़ थे और वहाँ पर बदतमीजियाँ कर रहे थे, लड़कियाँ छेड़ रहे थे। साथ ही साथ इन लोगों को वहाँ पे पैसे भी नहीं दिए जाते। अब ये लोग उस काम को आधा अधूरा छोड़कर वापस अपने कॉलेज में आ जाते हैं, जहाँ पर ये लोग अपनी सीट पर बैठे होते हैं अपने क्लासरूम में। तभी वहाँ पर इनका प्रिंसिपल आता है और इन लोगों को एक दूसरा असाइनमेंट देता है, जो कि ये था कि इन लोगों को एक दस मिनट की वीडियो रिकॉर्ड करनी है, जो कि इनका असाइनमेंट है। अब ये लोग इस असाइनमेंट को सुन के परेशान हो जाते हैं, दुखी हो जाते हैं, क्योंकि इन लोगों को मन में था एक वीडियो रिकॉर्डिंग करना। बेसिकली ये लोग एक मूवी बनाना चाहते थे, तो इन लोगों का मन मूवी बनाने में ही था और ये लोग दुखी हो जाते हैं जब इन्हें ये बात पता पड़ती है कि अब इन लोगों को उस मूवी को छोड़कर एक दस मिनट की वीडियो बनानी है। तो ये लोग इस बात को डिस्कस करते हैं अपने पेरेंट्स से, साथ ही साथ अपनी गर्लफ्रेंड से भी जॉन इस बात को डिस्कस करता है। ये लोग एक कैफ़े में बैठे होते हैं, तो ये लोग यहाँ पर एक डिसीजन लेते हैं कि ये लोग लंदन जाएंगे एंड वहाँ पर एक रोमांटिक मूवी बनाएंगे। बेसिकली इन लोगों ने रोमांटिक मूवी आज से पहले कभी भी नहीं बनाई थी और ये इन लोगों का फर्स्ट टाइम था।
Hey guys, wait wait wait, मैं आप सभी लोगों के लिए एक दूसरा चैनल बनाया है जहां पर मैं कुछ पॉपुलर एनिम्स को एक्सप्लेन कर रहा हूं। आप लोग कमेंट करके बताइए इस वीडियो में कि आप लोगों को कौन सा एनिम पसंद है, मैं उसकी एक्सप्लेनेशन आप लोगों को अपने दूसरे चैनल पर दूंगा। इस चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर SUBSCRIBE कर लेना एंड बेल आइकन दबाना मत भूलना। चलिए कंटिन्यू करते हैं।
हम लोग देखते हैं ये लोग एक प्रोड्यूसर के पास जाते हैं, तो प्रोड्यूसर इन लोगों से कहता है कि अपने धक्का पेल कार्यक्रम को अपने पास ही रखो, मेरे पास पहले तुम स्क्रिप्ट लेकर आओ, तब मैं तुम्हारी बातें सुनूंगा। तो ये लोग जाते हैं एक रूम को, वहाँ पर ये एक रूम को रेंट पे लेते हैं। वहाँ पर ये लोग एक टाइपराइटर भी लेते हैं। अब क्योंकि इन लोगों के पास रूम भी था, एक टाइपराइटर भी था, तो ये लोग एक स्क्रिप्ट लिखते हैं करीब डेढ़ सौ दो सौ पन्नों की, एंड उस स्क्रिप्ट को ये लोग एक ही दिन में पूरा करके उस प्रोड्यूसर को दिखाते हैं। और फाइनली प्रोड्यूसर भी मान जाता है और इन लोगों को फाइनली एक इन्वेस्टर मिल जाता है अपनी फिल्म के लिए। हम लोग देखते हैं ये लोग पूरी सिटी में पर्चे छपवा देते हैं फिल्म के ऑडिशन के लिए। तभी यहाँ पर इनकी मुलाकात एक लड़की से होती है जिसका नाम लायला था, और जो कि इस पूरे किरदार में अच्छी तरह से ढल रही थी और इन लोगों को भी वो पसंद आ जाती है अपनी मूवी में एक लीड एक्ट्रेस के तौर पे। हम लोग देखते हैं तभी यहाँ पर इनके प्रिंसिपल आते हैं और लैला को पता नहीं था कि ये लोग इनके प्रिंसिपल हैं। तो लैला यहाँ पर जॉन और जो के बारे में कुछ अच्छी बातें उस प्रिंसिपल को बताती हैं, जिससे कि वो प्रिंसिपल को भी अच्छी लगती है और प्रिंसिपल उन दोनों से बिना कुछ कहे वहाँ से चला जाता है।
अब हम लोग देखते हैं कि इन लोगों का जो सपना था वो फाइनली पूरा होने ही वाला था और ये लोग इस चीज़ को सेलिब्रेट करने के लिए एक बार में जाते हैं। उसके बाद फिर ये लोग एक क्लब में जाते हैं जहाँ पर इन लोगों की मुलाकात एक कैंडी नाम की बार डांसर से होती है जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। अब हम लोग जॉन को देखते हैं जो कि कैंडी से अप्रोच करने के लिए जाता है कि क्या तुम हमारी मूवी में काम करोगे। पहले तो कैंडी एटीट्यूड दिखाती है पर बाद में वो भी इस धक्कापेल कार्यक्रम में शामिल होने के लिए तैयार हो जाती है। अब हम लोग देखते हैं कि वो हाँ तो कर देती है, पर यह बात जैसे ही लायला को पता पड़ती है तो वो जॉन को थप्पड़ मार देती है और कहती है कि तुम खुद तो इन्वेस्टर एंड प्रोड्यूसर्स के पैसे डुबाओगे और साथ ही साथ अपने भाई को भी फंसवाओगे। अब हम लोग देखते हैं ये लोग इस बात को भूल जाते हैं और फाइनली ये लोग अपने घर पे आते हैं और ये लोग एक डिसीजन लेते हैं कि ये लोग शूटिंग यहाँ पर जॉन और जो के घर में ही करेंगे जब इनके पेरेंट्स बाहर चले जाएंगे, क्योंकि इन लोगों के पास इतना पैसा नहीं था कि ये लोग एक लोकेशन पे जा सकें और वहाँ पे शूटिंग कर सकें। अब हम लोग देखते हैं ये लोग शूट कर रहे होते हैं, यानी कि वहाँ की तैयारियाँ कर ही रहे होते हैं। तभी हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर कैंडी भी आ जाती है। अब ये लोग परेशान हो जाते हैं क्योंकि इनकी जो तैयारियाँ थी वो अभी तक पूरी नहीं हुई थी। तो हम देखते हैं जॉन यहाँ पर कैंडी को अप्रोच करने के लिए जाता है, उसे लेने के लिए जाता है और उसको अपने घर में लेकर आ जाता है। अब हम लोग देखते हैं कि जो जॉन था वो परेशान हो जाता है, तो लाइला उसके पास जाती है और उसे समझाती है कि तुम परेशान मत हो, भले ही ये तुम्हारा फर्स्ट टाइम है, तुम फर्स्ट टाइम किसी मूवी को रिकॉर्ड कर रहे हो, शूट कर रहे हो, एडिट कर रहे हो, तो कोई दिक्कत नहीं, परेशान मत हो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। अब ये बात सुनकर जो जॉन होता है उसका भी थोड़ा सा हौसला बढ़ जाता है और ये लोग शूटिंग को स्टार्ट कर देते हैं, जिसमें कि जो कैंडी थी वो इतनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दे रही थी। अब हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर जॉन के जो पेरेंट्स थे वो भी घर पर आ जाते हैं, पर जब वो बाहर चले जाते हैं ये लोग फिर से अपनी शूटिंग तैयार करते हैं। हम लोग देखते हैं कि इनकी जो शूटिंग थी वो फाइनली पूरी हो गई थी और ये लोग सेलिब्रेट कर रहे होते हैं एक दिन अपने घर में। तभी यहाँ पर सेलिब्रेट करते करते जो कैंडी थी वो जॉन को किस कर देती है। यहाँ हमें पता पड़ता है कि इन लोगों के बीच में कुछ चल रहा है। तभी यहाँ पर जो प्रोड्यूसर होता है वो आ जाता है और वो इन लोगों से कहता है कि ये मेरी मूवी है और मैं इसमें पैसे दे रहा हूँ और ये मूवी मेरी है। तो कैंडी को जब ये बात पता पड़ती है तो वो वहाँ से चली जाती है, क्योंकि जॉन ने कैंडी से ये बात कही थी कि ये मूवी मेरी है और सारा पैसा अब। गाइस फाइनली मूवी की स्क्रीनिंग का दिन होता है और हम लोग जो और जॉन को देखते हैं जो कि आपस में बात कर रहे होते हैं और कहते हैं कि असली मूवी इनके पास है और इन्होंने प्रोड्यूसर को नकली मूवी दे दी है। अब प्रोड्यूसर जैसे अपने सीनियर्स को नकली मूवी दिखाता है तो जो सीनियर होते हैं वो प्रोड्यूसर को गाली देके वहाँ से चले जाते हैं। हम लोग देखते हैं कि मूवी यहाँ पर देख रहे थे जॉन जॉन के पेरेंट्स और वो कहते हैं कि ये तो हमारे घर का सीन है। तभी हम देखते हैं यहाँ पर प्रोड्यूसर आ जाता है और यहाँ पर हम देखते हैं कि वो जो और जॉन को गालियाँ देने लगता है और क्योंकि उन्होंने यहाँ पर उसे नकली मूवी दे दी थी और जो और जॉन उससे माफ़ी मांगते हैं और कहते हैं कि सर जो असली मूवी थी वो अभी भी हमारे पास रह गई थी और हम इस चीज़ के लिए आपसे सॉरी मांगते हैं। अब इसके बाद जो प्रोड्यूसर होता है वो असली मूवी को लेकर चला जाता है। हम लोग गाइस यहाँ पर जो और जॉन को देखते हैं। अब क्योंकि उनके हाथ से असली मूवी भी चली गई थी तो वो लोग दुखी थे। अब हम लोग देखते हैं यहाँ पर जो उनके को स्टार्स थे उस मूवी के, वो एक मैगजीन में देख रहे होते हैं कि इस मूवी को एक अवार्ड मिलने वाला है। तो जो और जॉन यहाँ पर अपने पेरेंट्स से बात करते हैं और कहते हैं कि हमें उस प्रोड्यूसर के पास जाना चाहिए और उसे बताना चाहिए कि इस मूवी को एक अवार्ड मिलने वाला है, तो वो मूवी वो हमें हैंड ओवर करता। पर जो प्रोड्यूसर डग होता है वो ऐसा नहीं करता। फाइनली कुछ दिन बाद यहाँ पर मूवी का अवार्ड वाला दिन था, यानी कि उस मूवी को आज अवार्ड मिलने वाला था।
अब हम देखते हैं कि उसी अवार्ड फंक्शन में जो जो होता है वो कैंडी से मिलता है और उसे बताता है कि जॉन बिल्कुल भी तुम्हें धोखा देना नहीं चाहता था और मैं चाहता हूँ कि तुम उसे माफ़ कर दो। अब फाइनली अवार्ड मिलने ही वाला था, तभी वहाँ पर जो जॉन होता है वो आ जाता है और कैंडी जॉन को माफ़ करके कह देती है कि ये मूवी प्रोड्यूसर डग ने नहीं बनाई, ये मूवी जॉन और जो ने बनाई है। अब यहाँ पर फाइनली जॉन अपना अवार्ड ले लेता है और यहाँ पर वो कैंडी को किस कर देता है। अब फाइनल सीन में हम लोग देखते हैं कि ये लोग एक लोकेशन पे होते हैं और एक मूवी को शूट कर रहे होते हैं और इसी के साथ ये मूवी ख़त्म हो जाती है। गाइज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि मूवी कैसी लगी और मेरे को बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है जब आप लोग कमेंट करते हो और मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो गाइज़ फिर मिलते हैं एक नई एक्सप्लेनेशन के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.